उपमा एक पौष्टिक और स्वादिष्ट दक्षिण भारत का लोकप्रिय व्यंजन में से एक है, जिसे सुबह के नाश्ते में परोसा जाता है। तो आइए आज बनाते हैं क्विक उपमा की रेसिपी। उपमा बनाने के लिए सबसे पहले पैन या कढ़ाई को थोड़ा गर्म करें। जब कढ़ाई हल्की गर्म हो जाए फिर इसमें हम डालेंगे एक कप सूजी। यहाँ पे आपको बारीक यानी कि फाइन सूजी लेनी है। अब सूजी को मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भूनना है। जैसे जैसे सूजी को भूनते जाएंगे सूजी में से खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। और एक बात का आपको ध्यान रखना है, सूजी को ब्राउन नहीं करना है। तो यहाँ पे सूजी को भूनते हुए चार मिनट जैसा हो गया है और खुशबू भी आनी शुरू हो गई है। अब गैस को कर देंगे बंद। अब भुनी हुई सूजी को किसी बाउल या प्लेट में निकाल देंगे। इसी कढ़ाई में डालेंगे दो टेबलस्पून देसी घी। उपमा खाने का असली मजा घी से ही आएगा, तो घी का ही इस्तेमाल करें और घी को अच्छे से गर्म करेंगे। जब घी गर्म हो जाए फिर इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून राई और इसी के साथ डालेंगे राई का लवली पार्टनर हाफ टी स्पून जीरा। अब राई को थोड़ा चटकने देंगे और जीरे को थोड़ा तड़कने देंगे। जैसे ही सीड्स क्रैकल होने लगे डालेंगे एक teaspoon चना दाल, एक teaspoon उड़द की दाल। अब दोनों दालों को मीडियम फ्लेम पर हल्का ब्राउन हो जाने तक भुनेंगे। इससे भुनने में दो मिनट का समय लगेगा। दोनों दाल हल्की ब्राउन हो जाए फिर इसमें आप डाल देना एक चौथाई कप बारीक कटी हुई प्याज, एक मीडियम साइज की हरी मिर्च, एक इंच जितना बारीक कटा हुआ अदरक और आठ से दस कड़ी पत्ता। अब इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर प्याज को ट्रांसलूसेंट यानी कि पारदर्शी हो जाने तक दो मिनट के लिए भुनेंगे। प्याज को थोड़ा भून लेने के बाद इसमें डालेंगे तीन कप गर्म पानी। आप जिस भी कप या बाउल से पानी लेते हैं उसी कप से पानी डालें, पर ध्यान रहे पानी एकदम गर्म लेना है। और इसी के साथ डालेंगे नमक, नमक स्वाद अनुसार, और एक बार नमक को अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें हम डालेंगे भुनी हुई सूजी। सूजी को धीरे-धीरे करके डालते जाएं और चलाते रहना है, पर ध्यान रहे सूजी को एक बार में नहीं डालना है, वरना सूजी में गांठें पड़ जाएगी और सूजी अच्छे से मिक्स नहीं होगी। यहाँ पे गैस की फ्लेम मीडियम पे रहेगी और सूजी को लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है जब तक कि सूजी सारा पानी सोख ना ले। और ये देखिए सूजी ने सारा पानी सोख लिया है। ये प्रोसेस करने में आपको तकरीबन दो मिनट का समय लगेगा। अब यहाँ पे कढ़ाई को ढक्कन से ढक देंगे और धीमी आंच पे तीन से चार मिनट के लिए सूजी को पकाना है। सूजी लग ना जाए इसलिए बीच-बीच में थोड़ा चलाते रहिएगा। सूजी के स्वाद को थोड़ा और बढ़ाने के लिए डालेंगे एक teaspoon चीनी, आधा जितना नींबू का रस और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब यहाँ पे गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर दे और इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है एक मिनट के लिए। उपमा बनकर तैयार है। कोकोनट चटनी के साथ इसे एंजॉय करें। Thank you for watching.